किसी को ठगना ही क्यों ना पड़े, वह तो क्या है हराम की कमाई जो है वहाँ करना चाते हैं, टॉर्च बेशने वाले से, तबी वहाँ उत्तर में कहता है कि आपके सभी अंदाजा जो है वहाँ गलत है, पांच सल पहले जो है मैं और मेरा एक दोस्त, मैं मतलब टॉर्च कि आपके समय कहता है कि आजकल जो है हर जगा अंदेरा ही अंदेरा चाया हुआ है नमस्कार, मैं हूँ हर्शीता, हिंदी लेक्चरर विद्याश्रम कॉलेज मैसूर आज हम मैसूर उनिवर्सिटी के सेकेंड सेमिस्टर बीबीए के हिंदी पाठेक्रम से जो गद्धी प्रतिबा है उसमें से जो टॉर्च बेशने वाला पार्ट है उसको देखेंगे पार्ट को देखने से पहले हम जो लेक्च परिचे है उसको देखेंगे देखेंगे जो टॉर्च बेशने वाला वहाँ एक वेंग्य लेक है तो इस वेंग्य लेक के रचेता है हरिशेंकर परसाई जी हरिशेंकर परसाई जी जो है हिंदी आदुनिक साहित्य के बहुती प्रसिद्य वेंगि साहित्य कार जो है वहाँ माने जाते हैं देखें इनकी जो जन्म है वहाँ 22 अगस्ट 1922 में होशंगाबाद में होती है वेंगी को हिंदी साहिति में जो है वेंगी को एक विधा के रूप में स्तापित करने वालों में से हरिशेंकर प्रसाईजी भी जो है वहाँ एक प्रमुक साहितिकार है इन्होंने क्या किया है वेंगि को जो है वेंगि जो सिर्फ हासे के हलके फुल के विनो तक सीमी था उसे उस दाइरे से बाहर ले आकर एक तिलमिला देने वाली एक धारदार अउजार के रूप में उन्होंने स्थापित किया है तो इससे यहाँ एक आईतिहासिक कारी है तो इसी कारण से इन्हें वेंगि साहित्ति के प्रमुक साहित्ति का माना जाता है इन्होंने अपनी रचनाओं में जो जीवन के असंगतिया है समाज में जितनी भी कूरीतिया है कूर प्रताये है जो ब्रष्टासार सभी होते है तो सब के बारे में जो वेंग्यात्मक टिपणिया जो है अपने रचनाओं में यहाँ लिखते हैं और उन सब के प्रती वहाँ प्रश्न जो है उठाते हैं और समाज में जो है उन सब के प्रती जागरता लाने की जो एक कोशिश है अपने रचनाओं के जरिये वहाँ करते हैं वो बाये उनके प्रमुक रचनाएं जो है वहाँ देखिया है देखें डेखें चलो यात्रा करें जैसे उनके दिन फिरे हसते हैं रूते हैं सदाचार का T 위z पक धंडियों का जमाना यह सभी उनकी कुछ प्रमुक रचनाएं है तो प्रस्तुद 지えば वेंगे लेकर फिर प्रस्तुत पाथ जो है टार्च बेशने वाला उसमें उन्होंने क्या किया आपर वो कहते है कि वेंगे अत्मक रूप से ही ये कहते है कि जो आजकल जो हराम की जो कमाई है वहां महनत और इमांदारी की कमाई से भी श्रेयस कर मानी जाती है वेंगी करते हुए वहां क्या कहते हैं पर आजकल सबी लोग जो है आसानी से पैसे कमाना चाते हैं कम से कम परिश्रम में ज्यादा से ज्यादा जो पैसा है वहां कमाना चाते हैं चाहे उसके लिए उन्हें गलत रास्ते पर ही क्यों न जाना पड़े किसी को दोका ही क्यों न देना पड़े किसी को ठगना ही क्यों न पड़े वह तो क्या है हराम की कमाई जो है वहाँ करना चाते हैं वही आजकल श्रेस कर मानी जाती है तो इसलिए तो आजकल सभी लोग जो है ज्यादा तर लोग जो है वहा सत्य और इमानदारी के राह से राह बटक कर जो बे इमानी और हराम की जो कमाई है उस राहों को पकड़ने के लिए वहाँ जा रहे हैं क्यों आजकल समाज में इतना जो यहाँ पर आत्याचार अन्याय अधर्म यहाँ सभी हो रहा है इसी के चलते हुए सब भी लोग सिर्फ यहाँ पर आराम से बैठ कर पैसे जो है कमाना चाहते हैं तो इस पार्ट में एक टॉर्च बेशने वाले के जरिये जो है एक अच्छा सा एक संदेश वहाँ देते हैं क्या देते हैं आपर जो भी ढोंगी बाबा रहते हैं जो धर्म के नाम पर आध्यात्म के नाम पर लोगों को ठकते हैं उन सबी से दूर रहने के लिए एक देखेंगे देखेंगे पाट को देखने से पहले जो पात्र है उसके बारे में जानेंगे प्रमुक रूप से इसमें तीन ही पात्र है एक तो लेखक और एक है या पर टॉर्च बेशने वाला जो पाट का शीशे की है टॉर्च बेशने वाला करके वही इस लेखक है या फिर इस पाट के प्रमुख पात्र है, एक लेकक को देख सकते हैं, एक टॉर्च बेशने वाले को और एक धोंगी बाबा जो उस टॉर्च बेशने वाले के मित्र है, तो तीनी पात्रियापरम देख सकते हैं, देखें लेकक को इस पाट का प्रारंब कुछ इस तरह करते हैं, कि वह वहां पहले चौराहे पर बिजली के टॉर्च बेचा करता था बीच में कुछ दिन वहां नहीं दिखा कल फिर दिखा मगर इस बार उसने दाड़ी बड़ा ले थी और लंबा कुर्ता पहन रखा था देखे वह यहापर क्या कह रहे है उस टॉर्च बेचने वाले के बारे में वहां पहले जो है चौराहे पर सिगनल उपर सभी जो है वहां टॉर्च बेचा करता था देखे लेकक यहापर कह रहे है कि जो टॉर्च बेचने वाला है वहां पहले चौराहे पर सिगनल उपर सभी टॉर्च बेचा करता था तो रोज जो है लेकक उसको देखते थे मगर ब आगे लिखते जाते हैं, उसे देखते हैं, जैसे ही वो उसे देखते हैं, तो उससे जाकर पूछते हैं कि कहां गए थे, कहां रहे थे बाई, और ये दाड़ी केसे बढ़ा ली करके वहां उसे प्रश्न पूछते हैं, तब ही वहां कहता है कि बाहर गयाता करके कहते हुई, व लेकक उसे ज아कर पूछते हैं कि अब तक तुम कहाते दिखाई नहीं दिये और ये डाडी क्या करके डाडी बडा ली है ये क्या करके वहाँ प्रशन पूछते हैं तो वहाँ डाडी के संदर्ब में कुछ भी आपर जवाब नहीं देता है सिर्फ इतना कहता है कि यही बाहर गया था तब ही लेकक फिर से उसे पूछते है कि मैंने कहा आज तुम टॉर्च नहीं बेच रहे हो उसने कहा वहा काम बंद कर दिया अब तो आत्मा के बीतर टॉर्च जल उटी है यह सूर्च चब टॉर्च अब व्यर्थ मालूम होते हैं देखिए पहले तो वो दाड़ी के सिंदर्ब में कोई भी यह पर बात नहीं बूलता है तो लेकक फिर से उसे पूछते है कि आज तुम टॉर्च नहीं बेच रहे हो करके क्योंकि हमिशा तो वहां उस चोराय पर उसी जगे पर तॉर्च बेचा करता था तो आज क्यों नहीं बेच रहे हो करके उट सकता से यह पर लेकक उसे प्रशन पूछते हैं तब ही वहां कहता है कि नहीं मैंने वहां काम बंद कर दिया है क्योंकि अब तो मेरे आत्मा के बीतर जो है टॉर्च जल उटी है मेरे आत्मा में टॉर्च जल उटा है इसलिए यह जो सूरच चब टॉर्च है वहां विर्थ मालुम होता है विर्थ लगता है करके टौर्च बेशने वाले की जो बात है जो कहता है उसे सुनकर यहाँ पर लेकक को जो है आश्चरी होता है देखे जैसे ही यहाँ पर टौर्च बेशने वाला जो है लेकक से इस तरह बात यहाँ पर करता है तो लेकक उसे पूछते हैं तुम क्या सन्य सत्व ग्रहन करने वाले ह जिसके आत्मा में आपर टॉर्श जलूटी है, प्रकाश जलूटा है करके, किसे देक्षा लेकर आए, ऐसे लोग जो है, ऐसे हर्म कोरी पर उतर आते हैं करके वहाँ पूछते हैं। तबी आपर टॉर्च बेशने वाला लेकक से कहता है कि ऐसा मत कहो सहाब आत्मा तो सबकी एक है तो इस तरह की खटोर बाते करते हुए आप मेरी आत्मा को जो चोड़ पहुचा रहे हुआ आपकी आत्मा को भी चोड़ पहुचती है मतलब आत्मा तो सबकी एक है तो इसलिए इस तरह की बाते मत करो सहाब करके वहाँ बोलने लगता है। तबी देखे यहापर लेकक फिर से उसे पूछते हैं। मैंने कहा यहाँ सब तो ठीक है, मगर यहाँ बताओ कि तुम एकाएक ऐसे कैसे हो गए? क्या बीवी ने तुम्हें त्याग दिया? क्या उधार मिलना बंध हो गया? क्या साहुकार ने ज्यादा तंग करना शुरू कर दिया? क्या चोरी के मामले में फस गए हो? आखिर बाहर का टॉर्च बीतर आत्मा में कैसे गुस गया? देखे यहाँ पर वहाँ कह रहे हैं, लेकक जैसे ही आप र टौर्च बेशने वाले के सबी सुनते हैं, उन्या अजीब लगता है वो कहते कि ठीक है वो सभी छोड़ दो, वो आत्मा की बात करता है तो इसलिए कहते कि ठीक है वो सभी छोड़ दो अभी ये बताऊ, कि तुम ऐसे कैसे हो गए? जो पहले मेहनत करके परिश्रम करके दिन बर दूप में बारिश में जो टॉर्च बेचा करता था आज वो बोल रहा है कि टॉर्च नहीं बेचूंगा आत्मा में जो टॉर्च है वहाँ जल उटी है अभी तो इस तरह सभी जो कहा रहा है जो काम इंग करता अभी फिलाल तो वहाँ पूछते हैं कि तुम ऐसे कैसे ओ गया और इसे सभी बातें तुम कैसे कर रहे हो किह तुम्हें बीवी ने छोड़ दिया क्या या फिर तुम्हें उधार मिलना बंध हो गया क्या या फिर साहुकर ज्यादा तुम्हें तंग कर रहे हैं क्या या फिर कहीं चोरीवरी करके फस गये क्या करके यहाँ पर प्रश्ण जो है वहाँ पूछ रहे हैं क्योंकि उनकी दिमाग में फिलाल अभी बहुत सारे प्रश्ण जो है यहाँ पर उठ रहा है तो इसलिए वहाँ कि सामने इस तरह का जो प्रश्ण है वहाँ पूछ रहे हैं क्योंकि अचानक से यह जो बाहर का टॉर्च क्योंकि वो तो टॉर्च बेशने वाला था ना इसलिए वो उसे पूछते हैं कि अचानक जो बाहर का जो टॉर्च है वहाँ अंदर कैसे जल उटा करके देखिए जैसे ही लेकक इतने सारे प्रश्णों जो है वहाँ पूछते हैं टॉर्च बेशने वाले से तभी वहाँ उत्तर में कहता है कि आपके सभी अंदाजा जो है वहाँ गलत है क्यूंकि ऐसा कुछ भी नहीं है इतना प्रश्णों उन्होंने पूछा ना कि बीवी ने चोड़ दिया क्य या फिर साहुकार तंकर रहे क्या या फिर कहीं चोरी करके पकड़े गए क्या तो ये सभी जो प्रश्णों वो पूछते तो कहते हैं कि यह सभी गलत है आपका अंदाजा सभी गलत है ऐसा कुछ भी बात नहीं है जो बात है असल में वो तो मैं गुप्त रखना चाहता था म मगर आप इतना पूछ रहे हैं और मैं आज ही शहर से बाहर जा रहा हूँ तो इसलिए मैं आपको बताता हूँ जो बात है असल बात क्या है करके वहां बोलना जो है शुरू कर देता है जो टौर्च है वहां बेच कर कमाई करता था उसे छोड़ दिया अभी उसके जो पहले की बात है नиях अपने एक दौस के साथ हताश एक जगा बैटा था हमारे सामने आसमान को चूटा हुआ एक सवाल ख़डा था देखे वह अभी जो बात है की यह पांच सल पुरानी की बात है पांच सल पहले जो है में और मेरा एक दोस्त में मतलब टॉर्च बेशने वा और उसका एक दोस्त, मतलब वो कहता है कि मैं और मेरा दोस्त जो है बैटे हुए थे एक सवाल को लेकर, वो कहता है कि हमारे सामने जो है आसमान को छूता हुआ, एक प्रश्न जो है वहाँ खड़ा था, वहाँ क्या प्रश्न है, क्या वहाँ सोच रहते, देखिए, वहाँ सव दोनों युवक जो है वहां बे रोजगार थे तो इसली दोनों दोस्ते बैट कर एक जगा सोच में पढ़ जाते है कि क्या करें हम कौन। काम करे या फिर कमाई कैसे करे पैसे कैसे हम कमाए करके यह जो सवाल है उनके दिमाग में रहता है इसलिए वो कहता है कि क्या है हम दोनों के सामने एक प्रश्ण जो है खडाता वो भी आसमान को छूते हुए तो इसलिए वा कहता है आगे हम दोनों ने उस सवाल की एक एक तां पकड़िया और उसे हटाने की कोशिश करने लगे हमें पसीना आ गया पर सवाल हिला भी नहीं दोस्त ने कहा यार इस सवाल के पाउं जमीन में गहरे गड़े है यहां उखड़ेगा नहीं इसे टाला जाए देखे यापर अभी दोनों दोस्त हैं बेरोजगार है अभी वह काम कौन सा करे पैसा कैसे पैदा करे ही तो उन्हें अभी फिलाल सूझ नहीं रहा था यहापर देखे वो कहता है मैंने और उसने दोनों ने उस प्रश्न की एक एक टांग पकड़ी और उसे वहां से हटाने की कोशिश की मगर वहां हिला भी नहीं फिर दोस ने कहा कि इसकी तो पाव जमेन के अंदर तक गड़ गया भी इसे हिलाना तो मुश्किले छुड़ो इसे टाली देते हैं करके तो उस प्रश्न को टालने की वहां बहुत कोशिश करता है फिर भी वहां प्रश्न बार बार उनके सामने आ जाती है वो मूँ मोडने पर भी मूँ फेरने पर भी उसके सामने वही प्रश्न जो है उनके सामने आती थी तो इसलिए वो सोच लेते हैं कि ठीक है ये तो ठलने वाला तो नहीं है चलो अभी इस प्रश्न को जो है हम हल ही कर देंगे करके तो दोनों बैट कर बाते करते हैं फिर एक निर्णा लेते हैं कि चलो अभी पैसे कमाने के लिए तो यहाँ पर कुछ तो काम देंदा करना पड़ता है तो जो टॉर्च बेशने वाला है वो अपने दोस्ते कहता है कि ठीक है अभी हम अपने किस्मत को आजमाने के लिए दोनों अलग अलग दिशाओं पर जाएंगे और फिर पांच साल बाद यही मिलेंगे फिर पांच साल बाद इसी तारीक को हम इसी जगह पर मिलेंगे करके जो टॉर्श बेशने वाला अपनी दोस्त को कहता है तब तो दोनों के जेब में एक रुपया नहीं था तो इस तरह कहने पर जो दोस्ते वहां टॉर्श बिशने वाले से कहता है कि दोनों अलग-अलग क्यों हम दोनों एकी साथ जाएंगे करके तब ही टॉर्श बिशने वाले उससे कहता है कि नहीं क्या है जहां तक हमने देखा है किस्मत आजमाने वालों को जो है वह अगर साथ में जाएंगे तो उनकी किस्मत एक दूसरे से टक्राने के संभावना रहती है और वह अपने काम में असफल हो जाते हैं इसलिए हम क्या करेंगे अलग-अलग दिशाओं में जाएंगे अपने किस्मत को आजमाएंगे फिर पांच साल बाद यही पे मिलेंगे इसी दिनांग पर इसी डेट पर और इसी जगा पर मिलेंगे करके वहा कहता है फिर दोनों दोस्त अलग-अलग दिशाओं पर चले जाते हैं फिर वहां आगे कहने लगता है कि तो साहब हम अलग-अलग चल पड़े मैंने टॉर्च बेशने का धंदा शुरू कर दिया चवराहे पर यहां मैदान में लोगों को इखटा कर लेता और बहुत नाटकी यह धंग से कहता आजकल सब जगा अंदेरा चाया रेता है राते बेहद काली होती है अपना ही हाथ नहीं सूचता आदमे को रास्ता नहीं दिखता वहाँ भटक जाता है देखिए अभी ऐसे सोच कर पांच साल पहले की बात अभी उसने कहा था तो इस तरह ऐसे सोच कर तो साब हम दोनों अलग-अलग दिशा पर चल पड़े तो मैंने इस शहर में आकर टौच बेशने का काम जो है शुरू कर दिया तो आपको ही पता है तो मैं क्या करता था या पर लोगों से कहता था टौच बेशते हुए आजकल हर जगा जो है अंदेरा चाया हुआ है तो या पर अंदेरे में जो लोग है वहार आहा बटक सकते है या फिर अपना याद का ये भी नहीं सूचता है आदमी को रास्ता नहीं दिखता है और वहां भटक जाता है करके देखे हर शंकर पसाईजी ने इसकी जो रचना कब की थी तब तो यहाँ पर करेंट सभी जएदा नहीं था देखे ये उस समय की बात है जब रात में बिजली सभी नहीं होते थे या फिर सबके गर में बिजली जो है वहां नहीं रहता था तो इसलिए यहाँ पर इस तरह का प्रयोग है वहां किया जा रहा है तो देखे आपर वह टॉर्च बेशते समय कहता है कि आजकल हर जगा अंदेरा ही अंदेरा चाया हुआ है तो अंदेरे में जो लोग है वहां राह बटक सकता है फिर उसके पाउं कांटों के बिन जाते है वहां गिरता है और उसके गुटने लहु लुहान हो जाते है उसके आसपास भयानक अंदेरा है शेर और चीते चारो तरफ घूम रहे है साम जमीन पर रेंग रहे है अंदेरा सबको निगल रहा है अंदेरा घर में भी है आदमी रात को पेशाब करने उड़ता है और साम पर उसका पाउप पड़ जाता है साम उसे डस लेता है और वहां मर जाता है यह सभी बाते कौन कर रहा है, टॉर्च बेशने वाला, टॉर्च बेशने वाला जो टॉर्च बेशते समय, किस तरह यहाँ पर लोगों को इस सभी बाते बोल कर, वह अपनी टॉर्च जो है बेचा करता था, तो इस तरह वह सभी बाते कह रहा है, वो कहता है कि आपको तो पता यह मैं torch किस तरह बेशता था मैं बहुत ही महनद से दूप में हो बारिश में हो यह पर चोरहे पर कड़े हो कर इतने सभी बाते जो है बोल कर आपर लोगों को torch जो है बेशता था अपनी कमपनी का जो सूरच चप टॉर्च जो है उसे बेशने के लिए लोगों को अंधेरे का जो डर है वहाँ दिखाता था तो इसलिए यह सबी बात बोलता है कि रात में तो या फिर आजकल जो है हर जगा जो है अंधेरा चाया हुआ है आदमी राह बटक सकता है या फिर कहीं भी जो है या पर शेर चीते सभी घूमते रहते हैं अंधेरे में वहाँ उनका शिकार भी हो सकता है सिर्फ इतना ही नहीं बार ही नहीं गर के अंदर भी जो है यहाँ पर अंधीरा रहता है हो सकता है अगर रात में वहाँ पेशाप करने के लिए उठे तो सांप पर उसका पाउ पढ़ जाए और सांप उसे डस ले और वहाँ मर जाए अंदेरे में तो कुछ भी नहीं दिखाई देता है यहां तक कि बाहर भी चलते हुए से भी कांटों पर भी आपके पाउ पढ़ सकते है और क्या है या पर आपका पाउ जो है लहुलुहान हो सकता है खून निकल सकता है आपको छोड़ पहुँच सकते है किसी पत्तर से ठकरा सकते है या तक किसाम पर पाव पड़ सकते है या फिर शेर चीते से सामना हो सकता है या सभी किस कारण हो सकता है अंधेरे के कारण इसलिए तो इस तरह जो है या सभी ये बाते करते हुए वहां आगे कहता था लोगों को लोग डर जाते तब मैं कहता भाईयों यहां सही है कि अंधेरा है मगर प्रकाश भी है वही प्रकाश में मैं आपको देनी आया हूँ देखे आपर फिर वहाँ क्या करता इसलिए यह सभी बाते जो है वहाँ करता था कि अभी वो अपने टॉर्च बेचे देखे इसलिए जो टॉर्च बेशने वाला है या सभी बाते करता है कि वो जो टॉर्च है वहाँ बिक जाए क्यूंकि पहले तो वो इस सभी बाते बोलकर लोगों को अंदेरे का जो ढर है वहाँ दिखाता था अंदेरे में उनको नुक्सान पूँच सकता है यह एसांस जो है उन्हें दिलाता था फिर यह बात कहता कि अभी अंदेरा है तो प्रकाश भी है अभी क्या है आप हमारे कंपनी का जो सूरच चाप टॉर्च जो है उसे लीजिए तो क्या हो सकता है आप अप बच सकते हो इन सब से करके क्याकर वहां अपनी जो कंपनी का जो टॉर्च है बीचा करता था फिर देखे आपर हमारी सूरच चाप टॉर्च में वहां प्रकाश है जो अंदकार को दूर बगा देता है इसी वक्त सूरच चाप टॉर्च खरीदो और अंदेरे को दूर करो जिन तो यहाँ पर लोग जो है क्या करते थे उसकी जो टॉर्च है वहाँ ले लेती थे क्योंकि यह कहता था ना अभी क्या है हमारी टॉर्च में हमारी सूरच चप टॉर्च में इतनी प्रकाश है कि वहाँ अंदेरे को जो है भगा देता है दूर कर देता है तब उस रोशनी में आप सुरक्षिते रह सकते हो तो आप हमारी तौर्च खरीदिये करके वहां कहता था तो लोग डर कर अगर जान तक बात आएगी तो सभी लोग डर जाएंगे तो इसलिए लोग ज्यादा तर उससे तौर्च खरीदते थे देखें कितनी होशियारी से जो है वहां आपकर टौर्च बेचा करता था और उतना ही महनत भी करता था चाहętए दूप हो बारिश हो वहां हर दिन चोराएं पर वहां टौर्च बेचा करता था आज के लिए इतना ही इसके नेक्स सेशन में हम ये देखेंगे कि अभी जो टॉर्च बेच रहा था इतने अच्छे खासे से आपर महनत करके होशियारी से जो अभी ये जो टॉर्च है वहाँ बेचा करता था तो वहाँ क्यों अभी वो काम बंद कर दिया उसने और जो दोस्त था जिससे बात हुई थी कि 5 साल के बाद फिर वो लोग मिलेंगे वहाँ क्या काम करने लगा ता क्या है वह सभी हम नेक्स सेशन में देखेंगे धन्यवाद